Students, pankaj education point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज बहुत ही इंटरेस्टिंग और thrilling story An Astrologer's Day का पार्ट 3 लेकर के उपस्थित हूँ। यह पार्ट इस स्टोरी का लास्ट पार्ट है। इस वीडियो में मैं यह स्टोरी समाप्त कर दूंगा, फिर अगले वीडियो में मैं इससे संबंधित क्वेश्चंस एंड आंसर्स करवाऊंगा। तो आइए इस स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं। पिछले पार्ट में हम लोगों ने पढ़ा था कि जब ज्योतिषी अपना सामान बांधने लगता है, घर जाने की तैयारी करता है, तभी एक अजनबी उसके सामने आ जाता है। वह अजनबी को बाध्य करता है, प्रेरित करता है कि वह वहाँ पर बैठे और उससे बात करे। तब वह अजनबी उसको कुछ, अ, प्रश्नों का उत्तर देने की चुनौती देता है। तो आइए आज हम देखते हैं कि वह अजनबी कौन-कौन से प्रश्न पूछता है और ज्योतिषी उसका कैसे उत्तर देता है। Stop, said the other, I don't want all that. जब ज्योतिषी ने पहले कुछ कहना चाहा तो अजनबी ने कहा, ठहरो, I don't want all that, मैं यह सब नहीं चाहता हूँ। Shall I succeed in my present search or not, answer this and go. उसने कहा, क्या मैं अपनी खोज में सफल हो पाऊँगा या नहीं, इस बात का उत्तर दो, एंड गो, और जाओ। Otherwise I will not let you go till you disgorge all your coins. यहाँ पर डिसगॉर्ज जो लिखा है इसका मतलब होता है देना या फिर छीन लेना। अगर आप इस बात का उत्तर नहीं देते हैं तो जब तक आप अपने सारे कॉइन, सारे सिक्के मुझको दे करके नहीं जाते हैं, तब तक मैं तुमको जाने नहीं दूंगा। The astrologer muttered a few incantation and replied. यहाँ पर जो वर्ड लिखा है इनकैंटेशन, इनकैंटेशन का मतलब होता है मंत्र। तो जो ज्योतिषी था उसने कुछ मंत्र बुड़बुड़ाए और उत्तर दिया। All right, I will speak, ठीक है मैं उत्तर दूंगा। But will you give me a rupee if what I say is convincing. लेकिन जो मैं कह रहा हूँ यह वह विश्वास के लायक हो तो क्या तुम मुझको एक रुपया दोगे? Otherwise I will not open my mouth, अन्यथा मैं अपना मुंह नहीं खोलूंगा। And you may do what you like, और तुम्हें जो करना हो कर लेना। After a good deal of haggling the other agreed. मतलब काफ़ी मोल भाव, काफ़ी झकझक होने के बाद दूसरा सहमत हो गया। The astrologer said, ज्योतिषी ने कहा, you were left for dead, am I right? तुम मरने के लिए छोड़ दिए गए थे या तुम मरे छोड़ दिए गए थे, क्या मैं सही कह रहा हूँ? आह, टेल मी मोर। दूसरे ने कहा, अरे और बताइए। A knife has passed through you once, said the astrologer. ज्योतिषी ने कहा, तुमको एक बार चाकू मार दिया गया था। Good fellow, he bared his chest to show the scar, what else? अब उसने कहा, क्या आदमी हो। He bared his chest to show the scar. Bared मतलब होता है खोलना, चेस्ट मतलब सीना, शो मतलब दिखाना और स्कार मतलब चोट का निशान। मतलब उसने उस चोट का निशान या घाव का निशान दिखाने के लिए अपने सीने को खोल दिया। What else, उसने कहा और बताइए। And then you are pushed into a well nearby in the field, और तब तुम्हें खेत के पास में कुएँ में गिरा दिया गया था या धकेल दिया गया था। You are left for dead, और तुम्हें मरने के लिए छोड़ दिया गया था। I should have been dead if some passer by had not chanced to peep into the well, exclaimed the other overwhelmed by enthusiasm. यहाँ पर ध्यान दें, ये जो वर्ड लिखा हुआ है पीप इनटू, तो पीप मतलब होता है झांकना। अब उसने उत्साह से भर करके कहा, I should have been dead if some passer by had not chance to peep into the well. यदि किसी अजनबी ने कुएँ के अंदर झांका ना होता तो मैं वहाँ पर मर गया होता। When shall I get him, he asked clenching his fist. उसने अपनी मुट्ठी भींचते हुए कहा, बहुत जोर लगा के मुट्ठी भींचते हुए कहा, वो कब मुझे मिलेगा, वो अब मुझे कब मिलेगा। In the next world, answer the astrologer. Astrologer ने उत्तर दिया, ज्योतिषी ने उत्तर दिया, अगले संसार में, मतलब दूसरे लोक में। He died four months ago in a far off town. वह एक दूर दराज के कस्बे में चार महीने पहले मर गया, मर चुका है। He will never see any, you will never see any more of him. अब तुम उसको कभी नहीं देख पाओगे, तुम उससे कभी नहीं मिल पाओगे। The other groaned on hearing it. यह सुन करके दूसरे ने थोड़ी सी कराह भरी, मतलब उसको इस बात का मलाल हो गया कि वो मेरे हाथों क्यों नहीं मरा। द एस्ट्रोलॉजर प्रोसीडेड, ज्योतिषी ने और आगे कहा, Guru Nayak, you know my name, the other said taken aback. Taken aback मतलब थोड़ा आश्चर्य से, मतलब दूसरे ने आश्चर्य से कहा, तुम मेरा नाम भी जानते हो। As no other things. Guru Nayak listen carefully to what I have to say. अब ज्योतिषी ने कहा, गुरु नायक मैं अन्य चीज़ें भी जानता हूँ और बहुत कुछ भी जानता हूँ, जो मैं कह रहा हूँ उसको ध्यानपूर्वक सुनो। Your village is two days journey due north of this town, मतलब इस कस्बे से उत्तर की तरफ दो दिन की यात्रा करने पर तुम्हारा गांव है, इतनी दूरी पर तुम्हारा गांव है। Take the next train and be gone, अगली ट्रेन पकड़ो और यहाँ से चले जाओ। I see once again great danger to your life if you go from home. यदि तुम अपने घर से बाहर निकलते हो तो तुम्हारे जीवन में मैं फिर से एक बार खतरे को देख रहा हूँ। He took out a pinch of sacred ash, मतलब उसने एक चुटकी पवित्र भस्म निकाली, राख निकाली, and held it to him, और यह उसको पकड़ा दी। Rub it on your forehead and go home, इसको अपने माथे पर रगड़ो और घर चले जाओ। नेवर ट्रेवल साउथवर्ड अगेन, उधर मत जाना। नेवर ट्रेवल साउथवर्ड अगेन, उसने कहा कभी भी दक्षिण की तरफ मत जाना। And you will live to be hundred, और तुम सौ वर्ष जियोगे।
Why should I leave home again, the other said reflectively. तो दूसरे ने सोच विचार करके कहा, मैं अब दोबारा घर से बाहर क्यों निकलूंगा। I was only going away now and then to look for him and to choke out his life if I met him. मैं घर से बार बार उसको खोजने के लिए निकल रहा था और यदि वह मुझे मिल जाता तो मैं उसका गला घोट देता। चोक आउट गला घोटना होता है। He shook his head regretfully, तो उसने खेदपूर्वक अपने सिर को हिलाया। He has escaped my hands, वह मेरे हाथों से बच गया है। I hope at least he died as he deserved, मैं आशा करता हूँ कि वह उसी प्रकार से मरा होगा जिसके वह योग्य था। यस सेड द एस्ट्रोलॉजर, ज्योतिषी ने कहा हाँ। He was crushed under a lorry, तो वह एक लॉरी के नीचे कुचल कर मरा था। लॉरी मतलब गाड़ी होती। The other look gratified to hear it, तो यह सुन करके दूसरा जो व्यक्ति था, अजनबी व्यक्ति था, वो थोड़ा खुश दिखा। The place was deserted by the time the astrologer picked up his articles and put them into his bag. तब जब ज्योतिषी अपने सामान को अपने बैग में रख रहा था, उस समय तक वो समय उस समय तक वह स्थान बिल्कुल सुनसान हो चुका था। The green shaft was also gone, जो हरे प्रकाश की किरण थी वो भी वहाँ से मिट चुकी थी। Leaving the place in darkness and silence, तो उस स्थान को अंधेरे में और शांत में छोड़ करके वो हरे प्रकाश की किरण भी गायब हो गई थी। The stranger had gone off into the night after giving the astrologer a handful of coins. तो जो अजनबी था एक मुट्ठी सिक्के ज्योतिषी को दे करके वो भी रात के अंधेरे में चला गया था। It was nearly midnight when the astrologer reached home. तो यह लगभग आधी रात्रि का समय था जब ज्योतिषी अपने घर पहुंचा। His wife was waiting for him at the door and demanded an explanation. उसकी पत्नी दरवाजे पर उसका इंतजार कर रही थी और उससे इतनी देर से आने का कारण पूछा। He flung the coins at her and said, तो उसने उसकी तरफ सिक्के उछाले और कहा, काउंट देम, इनको गिनो। One man gave all that, एक आदमी ने सब दिए हैं। Twelve and a half annas, she said counting. तो उसने गिनते हुए कहा साढ़े बारह आना है। She was overjoyed, overjoyed मतलब बहुत खुश होना, वह बहुत खुश थी। I can buy some jaggery and coconut tomorrow. यहाँ पर जैगरी का मतलब गुड़ है और कोकोनट नारियल को कहते हैं। तो उसने कहा कि मैं कल कुछ गुड़ और नारियल खरीदूंगी। The child has been asking for sweets for so many, यहाँ पर ध्यान देंगे, ये यहाँ पर वेज नहीं है, यहाँ पर डेज है, मेनी डेज।
The child has been asking for sweets for so many days now, तो बच्चा कई दिनों से मिठाई की मांग कर रहा था। I will prepare some nice stuff for her, तो मैं उसके लिए कुछ अच्छी सी सामग्री बनाऊंगी, अच्छी सी मिठाई तैयार करूंगी। The swine has cheated me, he promised me a rupee, said the astrologer. ज्योतिषी ने कहा the swine has cheated me, यहाँ पर स्वाइन का मतलब सुअर है, सुअर ने मुझे ठग लिया है, उसने मुझे एक रुपया देने का वायदा किया था। She looked at him, उसकी पत्नी ने उसकी तरफ देखा। You looked worried, what is wrong, आप चिंतित दिखाई देते हैं, क्या बात है। नथिंग, एस्ट्रोलॉजर ने कहा कोई बात नहीं। After dinner sitting on the pyol he told her, तब डिनर करने के बाद, रात का भोजन करने के बाद वह प्योल पर बैठ करके उसने अपनी पत्नी से कहा, do you know a great load is gone from me today, क्या तुम जानती हो कि आज मेरे ऊपर से एक बहुत बड़ा बोझ उतर गया है। I thought I had the blood of a man on my hands all these days, मैं सोचता था कि मैं इतने दिनों से सोचता था कि मैंने किसी व्यक्ति का खून किया है। That was the reason why I ran away from here, और यही कारण था कि मैं भाग करके यहाँ आ गया था। सेटल्ड हेयर, यहाँ पर सेटल हो गया। एंड मैरिड यू, और तुमसे शादी की। ही इज़ अलाइव, वह जीवित है। She gasped, you tried to kill, तो उसने गहरी सांस लेकर कहा तुमने किसी को मारने का प्रयास किया। Yes, in our village when I was a youngster. अब ज्योतिषी ने कहा कि अपने गांव में जब मैं एक मूर्ख लड़का था, वी ड्रैंक, हमने शराब पी, गैम्बल्ड, जुआ खेला, and quarrelled badly one day, और एक दिन हम लोग ने बहुत बुरी तरीके से लड़ाई की। Why think of it now, अब इसके बारे में क्या सोचना। It is time to sleep, अब सोने का समय है। He said and stretch himself on the pyol, उसने कहा और वह प्योल पर लेट गया, मतलब प्योल पर लेट करके सो गया। इस प्रकार से कहानी समाप्त होती है। इसमें देखा कि ज्योतिषी ने कैसे सूझबूझ से आ, उस अपने जिसको उसने चाकू मारा था उससे छुटकारा पा लिया। तो ये कहानी समाप्त होती है। मिलेंगे अगले वीडियो में। थैंक्स।